नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत न्यूज़ टीवी खबरों की पड़ताल में। बोकारो जिला अंतर्गत चत्रोचट्टी पंचायत के कई पेंशनरों का पैसा बंगाल चले जाने का अजीबोगरीब मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार चत्रोचट्टी पंचायत की वृद्ध महिला पुनिया देवी, कुंती देवी सहित अन्य महिलाओं को सरकार की तरफ से मिलने वाली वृद्धा पेंशन का पैसा बंगाल चला जा रहा है। ऐसे में इन महिलाओं के घरों में चूल्हा जलना मुश्किल हो गया है। अब इन्हें अपने पेट की आग बुझाने के लिए दूसरों के जानवरों को चराना पड़ रहा है। इस संबंध में स्थानीय मुखिया महादेव महतो ने बताया, सभी महिलाओं का बैंक खाता झारखंड ग्रामीण बैंक में खुला हुआ है। शुरुआती समय में सभी शुरुआती समय में सभी महिलाओं के पेंशन की राशि ग्रामीण बैंक में आती थी, लेकिन तकनीकी गड़बड़ियों की वजह से इन सभी महिलाओं का आधार नंबर बंगाल से जुड़ गया। साथ ही ग्रामीण बैंक में खुलवाए गए अकाउंट नंबर एवं बंगाल बैंक ऑफ इंडिया में किन्हीं उपभोक्ताओं का अकाउंट नंबर भी एक जैसा होने के कारण इन महिलाओं को सरकार की तरफ से मिलने वाली पेंशन की राशि बंगाल चली जा रही है। अब ऐसे में सवाल ये उठता है, इन महिलाओं को उनका हक का पैसा कैसे मिलेगा।
ले बाहर आइए।
अच्छा।
कितने दिन से पेंशन नहीं मिल रहा?
भए गेलै पाँच छओ साल गो। गेलियै दू साल दू साल गेलियै जरकुंडा घोरे घोरे करलियै। जब जाइए तब मैनेजरवा बिगड़ के खड़ा हो जाए। ये हम बाप घर से देबो पिलसुन नहीं मिल रहा यार नहीं रहा तोर नाम से तो हम कहाँ से दियो कहाँ से दियो। तब दो साल जाय जाय करलियै घुरि गेलियै फिर नहीं जाय लागलियै।
तो पता ना करलक तोहर पैसा कहाँ जा रहा?
यह बेटबे कोई मुखबे कोई बोल बंगाल जाओ मौसी तोर पैसा बंगाल जाओ से को।
है।
नहीं नहीं।
काहे ना मिला?
कह देबल तोर बंगाल चल जाओ।
कौन बोला ये बात को?
मैनेजर तखने जरकुंडाला।
कि बंगाल चल जाता है पैसा।
कितने दिन से ना मिल रहा?
अब कैसे कहियो मने अब भऽ गेलै ढेर साल।
का इनका मामला पेंशन 2016 में ही हम कराए थे, एक साल तक मिला और 2017 में जब बंद हो गया तो एक साल के बाद लाभुक हमारे पास गई। तो 2018 में इनका जांच पड़ताल किए तो ये पैसा बंगाल जा रहा है, हावड़ा डिस्ट्रिक्ट में।
क्या कारण से इन लोगों का पैसा बंगाल जा रहा है?
बोल रहा है कि आधार इनका साथ मैंने जुड़ गया है बैंक ऑफ इंडिया बंगाल में, और ग्रामीण बैंक का जो अकाउंट नंबर है चालीस तेईस, वो बंगाल का बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट नंबर सेम मिल जा रहा है चारों का। अब आधार वहाँ उनके साथ लिंक हो गया है, तो हमने बोले कि यदि आप लोग आधार से पैसा छोड़ रहे हैं तो इस पैसा को अकाउंट पर छोड़ा जाए।
चूँकि लाभुक को डायरेक्ट लाभ मिले और उनका खाता में पैसा जाए। लेकिन हम तो बहुत कोशिश किए, प्रयास करने के बाद भी हम।